सतगुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, मई का महीना आते ही सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के समर्पण दिवस की याद आ जाती है कि किस तरह सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने सारी उम्र, दासी के तो नहीं कहेगी कि छत्तीस साल, साध संगत जी सतगुरु बाबा जी ने सारी उम्र ही बचपन से लेकर जब तक भी हमारे साथ ये रहे उतना समय मानवता को ही समर्पित रहे। सतगुरु बाबा जी बचपन से ही बड़े दयालु स्वभाव के थे। एक बार सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज राजपुरा से पटियाला जा रहे थे। जब बाबा जी बचपन में पटियाला के यादविंद्रा पब्लिक स्कूल में पढ़ते थे पटियाला के, तो बाबा जी राजपुरा से जब पटियाला जा रहे थे तो बस से जा रहे थे, तो बाबा जी ने देखा कि एक बुजुर्ग महात्मा, दासी महात्मा ही कहेगी, बुजुर्ग इंसान थे, तो उनको देखा बाबा जी ने कि वो खड़े हैं। बाबा जी अपनी सीट से खड़े हो गए और उस बुजुर्ग महात्मा को बाबा जी ने सीट दे दी और सारा रास्ता बाबा जी खड़े ही रहे। बाबा जी ने एक बार भी मन में ये नहीं सोचा कि मैं थक गया हूँ या मेरा मैं बहुत छोटा हूँ या मैं इतना खड़ा नहीं हो सकता। नहीं, बाबा जी के चेहरे पर मुस्कान ही थी। बचपन से ही बाबा जी का दयालु स्वभाव था। हर एक के दुख दर्द में काम आते थे, हर एक की सहायता करते थे और मानवता को ही समर्पित रहे। बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की छत्तीस सालों की कहानी नहीं है। छत्तीस सालों के बाद भी दुनिया सोचेगी कि ये कैसे संत महात्मा थे कि जिन्होंने इतना परोपकार किया, दुनिया का उद्धार ही करते रहे, अपने आराम की भी परवाह नहीं की, दिन रात इस मिशन को आगे से आगे बढ़ाते चले गए। जब बाबा जी एक गुरसिख रूप में थे, बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज की छत्र छाया में गुरसिख के रूप में ये जीवन व्यतीत कर रहे थे, तब भी बाबा जी ने किस तरह सेवा दल की यूनिफॉर्म पहन कर भी यूनिफॉर्म पहन कर भी सेवा की और सभी के साथ ही प्यार रखना। ये कभी नहीं सोचा कि मैं एक गुरु का बेटा हूँ, नहीं, एक गुरसिख की तरह ही जीवन जिया। जहाँ भी देखते सेवा के लिए हर समय तैयार रहते।
पहले गुरसिख रूप में भी अपने आप को समर्पित किया और फिर जब सतगुरु रूप में प्रकट हुए तब भी मानवता को ही समर्पित रहे। हर एक के दुख दर्द को बांटते ही चले गए, दूर करते ही चले गए, अपने आराम की भी परवाह नहीं किए, दिन रात मानवता को ही समर्पित रहे। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज का पावन सानिध्य जिसे भी मिला वह बाबा जी का ही होकर रह गया। आश्चर्यजनक बात तो यह है कि लाखों भक्तों में से किसी एक से भी अगर पूछें तो उसे यही कहते हुए पाएंगे कि सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज मुझे सबसे ज़्यादा प्यार करते थे, मुझे ही सबसे ज़्यादा अपनापन देते थे। हाँ संगत जी, दासी महात्मा ओंकार सिंह जी चंडीगढ़ वालों की ही बात आप जी के चरणों में रखेगी। महात्मा ओंकार सिंह जी चंडीगढ़ वालों को जब पूज्य महात्मा भूपेंद्र बेकल जी की कृपा से सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के दर्शन और आशीर्वाद प्राप्त के, करने के अनेकों अवसर मिले तो उन्होंने बताया कि सन उन्नीस सौ इक्यासी में दास की posting Punjab national bank Muzaffarpur Bihar में हुई। घर से दूर होने की वजह से दास वापस हिमाचल प्रदेश चंडीगढ़ आना चाहता था। इस सिलसिले में दास पंजाब नेशनल बैंक के प्रधान कार्यालय संसद मार्ग दिल्ली गया, जहां महात्मा भूपेंद्र बेकल जी के साथ पहली बार मुलाकात हुई। भूपेंद्र बेकल जी को Punjab national bank head office में सभी भूपेंद्र सब्बरवाल जी वरिष्ठ प्रबंधक कानून कानून के रूप में जानते थे। दास उनके ऑफिस में जाकर महात्माओं का संदर्भ देकर उनसे मिला तो उन्होंने सारी बात सुनने के बाद कहा कि काम करने वाला तो निरंकार सतगुरु है। इनके प्रयासों और सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के पावन आशीर्वाद से दास का काम बहुत सहजता से हो गया। इस घटना के बाद महात्मा बेकल साहब जी के साथ दास के रिश्तों में और भी ज़्यादा मजबूती आनी शुरू हो गई। दास जब भी निरंकारी कॉलोनी दिल्ली महात्मा भूपेंद्र बेकल जी से मिलने के लिए जाता तो दास को देखते ही ये महात्मा बहुत ज़्यादा खुश हो जाते। दास का भाव हमेशा यही होता कि महात्मा बेकल साहब जी बहुत बिजी हैं, इसलिए धन निरंकार करके वापस लौटने की सोचता तो ये तुरंत अपनी सीट से उठकर खड़े हो जाते और मुझे हर बार यही कहते, चलो सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज जी के दर्शन करते हैं। जितनी बार भी दास उनसे मिला, हर बार वे सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के दर्शन करने व आशीर्वाद प्राप्त करने का सहज माध्यम बने।
एक बार की बात है, जब दास बेकल साहब जी के साथ सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज को नमस्कार करने गया तो बाबा जी के साथ बातचीत का अवसर भी मिल गया। दास को बाबा जी के साथ बात करना बहुत अच्छा लगा। उसी समय एक महात्मा इंग्लैंड से आए हुए थे। वह हमारे जाने से पहले हजूर बाबा जी के साथ बात कर रहे थे। जब हम नमस्कार कर चुके तो उस महात्मा ने बाबा जी से आशीर्वाद मांगते हुए कहा कि बाबा जी, मैंने निरंकारी कॉलोनी में चार मकान देखे हैं, आप आप आशीर्वाद दो कि इनमें से कौन सा मकान खरीदूं। इससे पहले कि हजूर बाबा जी कुछ कहते, महात्मा बेकल साहब जी ने कहा कि भाई साहब जी, आप जी कल भी इसी विषय पर आशीर्वाद लेने आए थे। वो चारों मकान आपने देख ही लिए हैं। जब आपको जो भी मकान पसंद है और जो आपके परिवार की सुख सुविधा के अनुसार ठीक है, दातार का सुमिरन करके उनमें से कोई एक खरीद लो। सतगुरु का आशीर्वाद तो कल ही आ गया था कि चार मकान देख लो और उनमें से कोई एक पसंद करके खरीद लो। इसमें हजूर से बार बार पूछने की कौन सी बात है। कल को आप कहोगे कि मुझे तो कुछ और पसंद था, लेकिन सतगुरु बाबा जी का आशीर्वाद दूसरे मकान के लिए आ गया, इसलिए आप सोच में पड़ जाओगे कि मैं कौन सा मकान खरीदूं। सतगुरु बाबा जी ने तो आपको आशीर्वाद दे दिया है कि जो भी आप जी को ठीक लगता है, जिसमें आप जी को सभी सुख सुविधाएं मिल रही हैं, वो मकान आप खरीद लो। बाबा जी के पावन सानिध्य में हो रही बातों से वो महात्मा बहुत ही खुश हुए। पास में खड़ा हुआ दास भी बहुत खुश हो रहा था। यह बातचीत सुनकर दास को लगा कि महात्मा बेकल साहब जी सतगुरु की सेवा के प्रति कितने अलर्ट हैं। उस समय संपूर्ण अवतार वाणी का ये शब्द याद आया कि मत गुरु दी जे मन वसे चानन वाला हो जाए। वास्तविकता में सतगुरु बाबा जी अपने भक्तों को साथ लेकर जिस प्रकार दिन रात संसार का कल्याण करते रहे, भटकों को राह दिखाते रहे, उनका एग्जाम्पल कहीं और मिलना बहुत ही कठिन है। इसलिए सतगुरु का जो भी आशीर्वाद पहली बार में ही आ जाए, उसी से ही हमने अपनी झोलियां भर लेनी है। हमने कभी भी दूसरी बार उस बात को सतगुरु के आगे नहीं रखना। Satguru mata Sudiksha जी महाराज ने तो सारी पावर अपने गुरसिखों को, भक्तों को दे दी है। जब भी कोई आशीर्वाद लेना हो तो Satguru mata Sudiksha जी महाराज ने कहा है कि अपने पास बैठे महात्मा से ले लो।
इस बात से हमें यही सीख मिल रही है कि जो भी संत महात्मा हमें पहली बार में आशीर्वाद दे देते हैं, हमने उनको सत वचन करके मान लेना है। हमने दोबारा उस बात के लिए आशीर्वाद नहीं मांगना है। इस बात से हमें यही शिक्षा मिली है। और ऐसे ही दासी एक और आप जी के चरणों में बात शेयर करेगी। ये सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज और वरदायिनी पूज्य माता सविंदर जी की दयालुता और उनके उपकारों का वर्णन की बात है। कहते हैं कि एक बार हजूर बाबा जी बहन बहन इंदु गुगनानी भुवनेश्वर जी के घर में आए हुए थे। खाना खाने के बाद सतगुरु बाबा जी अक्सर सैर करते थे। हजूर बाबा जी सैर करने निकल गए तो पूज्य माता जी बोले, आओ हम भी सैर कराएं। तो बहन इंदू जी भुवनेश्वर उड़ीसा से, जिनके घर में बाबा जी आए हुए थे, इस बहन ने माता जी से विनती की। कहने लगी, ये बहन ठहरो माता जी, मैं बूट पहन लेती हूँ क्योंकि मैं बूट के बिना बिल्कुल भी चल नहीं पाती। सामने ही रबड़ की चप्पल पड़ी हुई थी, उसकी ओर इशारा करते हुए पूज्य माता जी बोले, जो चप्पल वो चप्पल पहन लो। दासी ने सत वचन कहने की बजाय फिर अपनी हुज्जत दिखाई और कहा, माता जी मैं बूट पहने बिना नहीं चल पाती। पूज्य माता जी ने मेरा हाथ पकड़कर खींच लिया और कहा, यही पहनकर चलो। दासी ने चप्पल पहनकर उसी चप्पल से आधा किलोमीटर का रास्ता तय कर लिया। माता जी फिर बोले, अभी दर्द कैसा है? दासी ने फिर अपनी चतुराई दिखाई और बोली, माता जी ब्लड सर्कुलेशन ठीक होने लग गया है, तभी तो चल पा रही हूँ। फिर माता जी के साथ सैर करती रही। माता जी ब्लड सर्कुलेशन ठीक होने लग गया है ना, तभी तो चल पा रही हूँ। फिर माता जी के साथ सैर करती रही और दर्द की तरफ ध्यान ही नहीं गया। हजूर बाबा जी पूज्य माता जी कल्याण यात्रा पर आगे कोलकाता के लिए रवाना हो गए तो देखा कि दासी बूट पहनना ही भूल चुकी है। थोड़े दिनों के बाद महापुरुषों ने पूछा, अब आप बूट नहीं पहनती हो, क्या बात है? तब दासी को याद आया कि बूट तो उसी दिन से नहीं पहने जब से माता जी ने चप्पल पहनाकर चलवाया था। उसके बाद दर्द का भी नामो निशान नहीं रहा। वरदायिनी पूज्य माता जी थोड़े ही शब्द बोलते थे और उन थोड़े से शब्दों का ही चमत्कार का प्रभा, चमत्कारिक प्रभाव हुआ करता था। वाक्य में ही इनके चंद शब्द बोलने से ही इंसान का भाग्य संवर जाता था।
दासी ने ऐसे ही कई बातें अन्य बहनों से भी सुनी थी। हकीकत में ये सतगुरु की दिव्य शक्तियाँ लेकर आई आई थी। पूज्य माता जी निरंकारी सतगुरु माता जी के रूप में भी प्रकट हुए और समय बीतने के साथ इन्होंने देखो हम पर कितने उपकार किए। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के ब्रह्मलीन होने के बाद, शरीर छोड़ने के बाद सतगुरु माता सविंदर हरदेव जी महाराज शारीरिक रूप से स्वस्थ भी नहीं थे। इतने अस्वस्थ होने के बावजूद भी इन्होंने हमें संभाला। डॉक्टर ने इनको रेस्ट करने के लिए कहा था, लेकिन इन्होंने रेस्ट नहीं किया। सारा समय मानवता को ही समर्पित कर दिया। अपने सुख व आराम की परवाह भी नहीं की और सब कुछ हम मानवता पर ही समर्पित कर दिया। और फिर हमें तो संभाला ही, फिर सतगुरु माता सुविंदर हरदेव जी महाराज जाते जाते भी हमें हमें कैसे सनाथ ही बनाए रखा, हमें सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज दे गए। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज हमें दे गए। हम इनकी छत्र छाया में अब ये सेवा सिमरन सत्संग का आनंद ले रहे हैं। हम सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज के भी अति आभारी हैं, जो इतने दयालु हैं, जो हमें ये देखो ये जो दौर आया है कोरोना वायरस का, इसमें भी हमें किस तरह संभाले हुए हैं। और अब सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज की छत्र छाया में हम ये आनंद मान रहे हैं, आशीर्वाद ले रहे हैं। हम सतगुरु माता जी के उपकारों का बदला कभी भी नहीं चुका सकते। अब जैसे कहा भी है कि अब हर संडे को दो मई से हर संडे को वर्चुअल रूप में यूट्यूब पर ही ये समागम होगा और ज्ञान गोष्ठी संडे को नहीं होगी। अभी तक तो सतगुरु की तरफ से यही आदेश आया है कि दो मई से हर संडे को यूट्यूब चैनल पर ग्यारह बजे ये जो सतगुरु माता जी की तरफ से कार्यक्रम होगा यूट्यूब चैनल पर अपलोड हो जाएगा और सभी इस समागम का आनंद लेकर खुशियों के भागीदार बने और जैसा सतगुरु का आदेश आएगा हमने आदेश को मानते चले जाना है। अब हमें ये नहीं पता कि ये जो आदेश है ये कब तक होगा, ये सतगुरु को पता है। सतगुरु जानी जान है, इसके खेल निराले हैं। ये जो भी करता है होता सही है। प्रभु की रजा में पूरा जिनका ईमान है, उनके लिए ये जिंदगी आसान है। प्रभु जो भी करता है होता सही है। हम बस इनकी बात को मानकर चलते चले जाएं, इनके आदेशों उपदेशों को अपने जीवन में कर्म रूप में डालकर चलते चले जाएं। यही आशीर्वाद दासी मांगती है। सच्चे पातशाह जिस तरह आप जी ने जोड़ा है इसी तरह हमें संतों का संग देते रहना, संतों के संग जोड़ के रखना।
ਛੂਹ ਲੈਂਦਾ ਚਰਨ ਜੋ ਸਤਿਗੁਰ ਦੇ, ਉਹਦਾ ਜਨਮ ਸੁਹੇਲਾ ਹੁੰਦਾ ਏ। ਮੈਂ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੱਕਿਆ ਏ, ਉਹਦਾ ਰੱਬ ਨਾਲ ਮੇਲਾ ਹੁੰਦਾ ਏ। ਤੜਕੇ ਉੱਠ ਉੱਠ ਕੇ ਐ ਦੁਨੀਆ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਵੇਲਾ ਕਰਦੀ ਏ। ਜਿਸ ਤੜਕੇ ਉੱਠ ਉੱਠ ਕੇ ਐ ਦੁਨੀਆ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਚੇਤਾ ਕਰਦੀ ਏ। ਚੇਤਾ ਮੀਨਸ याद, याद करती है, ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਚੇਤਾ ਕਰਦੀ ਏ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਉਹ ਜਨਮ ਸੁਹੇਲਾ ਹੁੰਦਾ ਏ। ਮੈਂ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੱਕਿਆ ਏ, ਉਹਦਾ ਰੱਬ ਨਾਲ ਮੇਲਾ ਹੁੰਦਾ ਏ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, सतगुरु को, इस निरंकार को जिस समय मर्जी याद कर लो, कोई बंदिश नहीं है। हर समय ये हाजिर हजूर है, अंग संग है, ये हर समय हमें देख रहा है। हमने खुशियाँ ही खुशियाँ प्राप्त करनी है। जब भी सुबह हमारी आँख खुले, हमने इस निरंकार के दर्शन करने हैं, इसी का सिमरन करना है, इसी के सिमरन से ही हमने शुरुआत करनी है कि सच्चे पातशाह आप जी की कृपा से रात बहुत अच्छी बीत गई है, आप जी की कृपा से दिन भी अच्छा बीत जाएगा। जब हम ऐसे अरदास करते हैं तो ये सच्चा पातशाह हर पल हमारी रक्षा करता है। हम सतगुरु माता जी से यही आशीर्वाद मांगते हैं। हर सुबह होती शुरू सतगुरु तुम्हारे नाम से, दिन गुजरता शाम होती सतगुरु तुम्हारे नाम से। ये जो जीवन का सफ़र है सच्चे पातशाह आप जी का नाम सिमरन करते करते ये इसी तरह कट जाए, यही आशीर्वाद मांगते हैं। हमारी अंतिम श्वासों तक आप जी के चरणों में तोड़ निभ जाए, यही आशीर्वाद मांगते हैं। सच्चे पातशाह सारे संसार का भला करना, सब दा भला करो करतार, मेरी मंग है ए दातार, बख्शो श्रद्धा भक्ति प्यार, करा मैं संतां दा सत्कार। साध संगत जी, अगर दासी के मुख से कोई शब्द सही ना बोला गया हो तो दासी को क्षमा कर देना, दासी क्षमा प्रार्थी है। और अगर कोई शब्द अच्छा लगा हो तो साध संगत जी सतगुरु माता जी का शब्द समझकर ग्रहण कर लेना। सतगुरु ने ही बुलवाया है, जो भी बुलवाया है, दासी में तो कोई औकात नहीं, दासी कुछ बोल पाए, ये सतगुरु की ही सिखलाई है। सतगुरु ही बोलने वाला है, सतगुरु ही बुलवाने वाला है, सब कुछ करने कराने वाला ये आप है। करण करावन आपे आप, मानस के कुछ नहीं हाथ। करने कराने वाला सतगुरु निरंकार आप है, मनुष्य के हाथ में कुछ भी नहीं है। अवतार उगावे सिफत हरि दी, जिस तो आप गुवावे है। साथ दी सेवा वो कर सके जिस तो आप करावे है। जिससे इसने सेवा करानी होती है वही सेवा कर सकता है, जिससे इसने गुण गवाने होते हैं वही गा सकता है। अपना लाया प्यार न लगे, रब लावे ता लगदा ए। बुझिया होया दीवा जेकर गुरु जगावे जगदा ए। अपनी मर्जी से कुछ नहीं होता, जो सतगुरु चाहता है होता वही है। सच्चे पातशाह दासी को बख्श लेना, अगर दासी से कोई गलती हो गई हो तो आगे के लिए दासी को सुमत देना। सिमरन दासी करवाएगी आप जी, सभी मिलकर सिमरन में साथ देना जी। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.